sukma में लगातार बारिश से जनजीवन प्रभावित है। नेशनल हाईवे पर बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना से chhattisgarh आ रहे लोगों को खासा परेशानी हो रही है और कल से यात्री इंतजार कर रहे हैं क्योंकि रास्ता बंद हो चुका है और रास्ता बंद होने से बस स्टैंड पर यात्री फंसे हुए हैं। कोंटा में फंसे हैं 300 से ज्यादा यात्री। तो देखिए, लगातार बाढ़ और बारिश का कहर देखने को मिल रहा है और ऐसे में sukma में भी जनजीवन प्रभावित हो गया है काफी ज्यादा। नेशनल हाईवे पर बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। हमारे सहयोगी शहनवाज खान लाइव जुड़ गए हैं इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ। शहनवाज, क्या कुछ तस्वीरें हैं, क्योंकि कल से यहाँ पर यात्री फंसे हुए हैं, इंतजार कर रहे हैं कि कब रास्ता खुलेगा और वो अपने घर को जाएंगे।
बिल्कुल प्रतिज्ञा, बता दें कि आज 4 दिन हो गया है। 48 घंटा पहले जब हमने इस खबर को कवरेज करने के लिए यहाँ पे पहुंचे थे तो हम भी जो है इस NH 30 में गिर गए। चारों तरफ जिस वक्त पानी है आप मेरे पीछे देख सकते हैं, जो ये NH 30 जो इंजरम नाला है ये सीधे हैदराबाद को जोड़ने वाली मुख्य मार्ग थी, लेकिन ये जो मार्ग है बाधित हो चुका है, बंद हो गया है। और इस मार्ग बंद होने के बाद जो है 300 से ज्यादा जो यात्री हैं इस वक्त कोंटा बस स्टैंड में पहुंचे हुए हैं और वहां पे खड़े हैं। प्रशासन जो है उनको व्यवस्था करने में लगी है कि कैसे खाना उनको मिले, कैसे पानी मिले, कैसे उनको शौच की व्यवस्था मिले, क्योंकि अब तक जो है लगातार बरसात पानी गिर रहा है। इस वक्त मैं यहाँ पे मौजूद हूँ इंजरम नाले के पास और कई सारे जो लोग हैं हमारे साथ भी यहाँ पे हैं, क्योंकि जो पानी का बारिश का मौसम है, बारिश में पानी थमने को नाम नहीं ले रहा है, लेकिन जो सबरी नदी का जल स्तर है वो भी बढ़ने को है। गोदावरी नदी जो है इस वक्त तूफान पर है और पोलावरम परियोजना जो पोलावरम डैम है वहां से लगातार जो है पानी छोड़ा जा रहा है, लेकिन फिर भी सबरी नदी का जो जल स्तर है वो लगातार बढ़ रहा है। और कोंटा में भी जो है 2 वार्डों में जो है प्रशासन जो वहां के लोगों से अपील की है कि जल्द से जल्द इस वार्ड को खाली करें, क्योंकि बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है और किसी भी वक्त ज्यादा पानी होने से जो कोंटा नगर के 2 वार्ड हैं, वार्ड नंबर 14 और वार्ड नंबर 15, ये दोनों वार्ड जो है जलमग्न हो सकते हैं। लोगों को जो डर है कि 2022 जैसा चीज इस बार भी 2022 जैसे हालात जो है इस बार भी कहीं ना उत्पन्न हो, प्रशासन भी डरी हुई है और प्रशासन जो है लगातार लोगों से, वार्ड वासियों से मिल रही है और वो कह रहे हैं कि जल्द से जल्द सुरक्षा अपनाएं और जल्द से जल्द इस बस्ती को खाली करें। इस वक्त मैं हमारे साथ यहाँ पे जो है कोंटा के एडिशनल एसपी सर भी मौजूद है, इनसे हम पूछेंगे कि क्या कुछ व्यवस्था जो है बाढ़ पीड़ितों के लिए किया गया है। सर
विगत कुछ दिनों से हो रही लगातार बारिश के कारण क्षेत्र में जो नदियां हैं, पुलिया हैं, नाले हैं, सभी में जल स्तर काफी वृद्धि हुई है। आप देख रहे हैं कि जहां जहां पर भी सड़कों पे पानी ऊपर आया वहां पर हमने सुरक्षा लगाई है और बैरिकेड्स किए हैं ताकि वाहनों का आवागमन जो है खतरनाक तरीके से लोगों का पार करना इसको हम रोक सकें।
कोंटा क्षेत्र में भी कुछ बस्तियां हैं, वार्ड्स हैं, जहां पर नदी का जलस्तर बढ़ने पर पानी आ जाता है। उन बस्तियों में कल से हम घूमकर मुनादी करा रहे हैं तथा प्रत्येक जो भी वहां रहने वाले हैं सभी से आग्रह कर रहे हैं कि अपने जरूरत के सामानों को पैक करके शिफ्ट करें और शिफ्ट करने के लिए राहत शिविर भी प्रशासन द्वारा निर्धारित किया गया है, वहां उनको भेजने का प्रयास किया जा रहा है। लगातार हमारी टीम जो है क्षेत्रों में पेट्रोलिंग कर रही है, लोगों को जागरूक कर रही है, सतर्क कर रही है और लगातार हम बने हुए स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं कि किसी प्रकार की व्यवस्था न हो।
जी बिल्कुल प्रतिज्ञा, एक चीज और मैं बता दूं, ये जलमग्न जो है ऐसा भरा है कि इंजरम के आगे जो आश्रम है वहां भी आश्रम के अंदर पानी घुस गया और वहां के जो बच्चे हैं उनको निकालने का काम किया गया है। और हमारे साथ इस वक्त जो कोंटा समग्र शिक्षा के जो बीआरसी है कोंटा विकासखंड के, वो भी है। हम इनसे जानना चाहेंगे कि सर जो आश्रम में बाढ़ का पानी घुसा है वहां के जो बच्चे हैं उनके लिए क्या कुछ व्यवस्था जो है किया गया है सर?
व्यवस्था किया गया है। अभी कलेक्टर साहब मौके पर भी पहुंचे हैं और इनको तत्काल वहां से एर्राबोर के लिए शिफ्ट करने के लिए कहा गया है। हम वहां पे सूचना दे दिया गया। यहाँ अपने कोंटा के जनपद के सीओ साहब भी बच्चों के साथ मौजूद है। हम जैसे यहाँ पे कुछ व्यवस्था होता है तो हम उस पार जाकर इन बच्चों को एर्राबोर शिफ्ट करेंगे।
देखिए प्रतिज्ञा, ये बच्चों की बात रही, लेकिन मैं इस वक्त जो है परीक्षार्थियों की बात करूंगा, क्योंकि जो हमारे साथ इस वक्त यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं परीक्षार्थी जिनका कल एग्जाम होने को है और वे चिंतित है अपने भविष्य को लेके कि अगर वो कल एग्जाम में नहीं बैठ पाते हैं तो उनका भविष्य के साथ क्या होगा। भैया क्या नाम है आपका, कहाँ जा रहे हैं आप?
सर मेरा नाम हनुमंत है, मैं कर्नाटक से हूँ सर। मेरे MSc first year में पढ़ रहे sir, Jagdalpur IGKV university sub campus Shahid Gundapur college में सर। मेरा कल फाइनल एग्जाम है सर फर्स्ट ईयर का, सर देना ही चाहिए, नहीं देते तो मेरा फर्स्ट ईयर खराब होता सर। मेरा वो स्कॉलरशिप नहीं आएगा सर। स्कॉलरशिप के लिए मैं स्कॉलरशिप में मैं पढ़ाई कर रहा हूँ सर। प्लीज़ मेरे को हेल्प चाहिए सर, प्लीज़ मेरे को हेल्प चाहिए सर, प्लीज़ मेरा हेल्प चाहिए सर। मैं गरीब गाँव।
देखिए प्रतिज्ञा, ये जो है Vistaar News यहाँ पे पहुंचा है, यहाँ के लोगों से बात कर रहा है, इसलिए हम इनको बता रहे हैं, इनको दिखा रहे हैं कि कल होने वाले परीक्षा में जो यहाँ पे विद्यार्थी है कर्नाटक से जगदलपुर की ओर जा रहा है, बस्तर की ओर जा रहा है, लेकिन जलमग्न होने के कारण यातायात जो है वो ठप पड़े हुए हैं, जिसके कारण जो है परीक्षार्थी कल होने वाले एग्जाम में नहीं बैठ पाने को लेकर चिंतित है, अपने भविष्य को लेकर चिंतित है। वो बार बार प्रशासन से गुहार लगा रहा है कि किसी भी तरह से उनको यहाँ से निकाल के उस पार ले जाएं और वे कल होने वाले परीक्षा में बैठ सके और अपने भविष्य की।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शहनवाज, आपने ये तस्वीरें दिखाई हैं और Vistaar News के जरिए हम उम्मीद करते हैं कि ये तस्वीरें जो है वो आला अधिकारियों तक भी पहुंचेगी और जो लोग यहाँ पर फंसे हुए हैं उन्हें राहत और बचाव कार्य भी उनकी तरफ से किया जाएगा और उन्हें बचाया जाएगा। बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए शहनवाज।